BEERU ACADEMY के यूट्यूब चैनल पर आप सभी साथियों का स्वागत है। डियर डियर बात करेंगे मध्य प्रदेश में बीएड चयनित को लेकर के आज जो मामला जबलपुर हाई कोर्ट में सुना गया उस पर चर्चा करेंगे। बात करेंगे कि जो याचिका बीएड एसोसिएशंस की तरफ से खारिज की गई माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा 11 जनवरी 2024 का, उसका कितना इंपैक्ट जबलपुर हाई कोर्ट में आज देखने को मिला, पूरी तरीके से बात करेंगे। लेकिन जितने लोग चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। डियर आप जानते हैं कि आज माननीय जबलपुर हाई कोर्ट में बीएड चयनितों को बाहर करवाने के लिए डीएलएड की तरफ से जो रिट पिटीशन लगाई गई थी उस पर सुनवाई हुई। आपकी स्क्रीन पर आप यहां पर देख सकते हैं पूरी तरीके से यहां पर सारी बातें उल्लेखित की गई हैं। यहां पर जस्टिस शील नागू जी की बेंच पर मामला काफी लगभग 40 मिनट तक सुना गया, लेकिन डिसीजन आज नहीं आ पाया। और यहां पर बीएड की तरफ से जो एडवोकेट थे वो 3 दिन का टाइम ऑफ पीरियड मांग रहे थे कि 3 दिन और समय दिया जाए, लेकिन स्पष्ट तौर पर जबलपुर हाई कोर्ट के जो जज हैं जस्टिस शील नागू जी ने, उन्होंने साफ तौर पर कहा कि यह मामला ऑलरेडी सालों से लंबित है, इतना वक्त नहीं, लेकिन कल इसकी सुनवाई पुनः की जाएगी क्योंकि और केस लगे हुए हैं, इसलिए कल दोपहर 3:30 बजे पुनः इस केस को लिस्ट कर दिया गया। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं 25 जनवरी 2024 कंप्यूटर जनरेटेड आपकी स्क्रीन पर लगा हुआ है। लेकिन 40 मिनट में क्या-क्या बातें, क्या-क्या आर्गुमेंट रखे गए वो हम आपको रूबरू करवाते हैं। बीएड की तरफ से सबसे पहले जो आर्गुमेंट्स हैं वो रखने का प्रयास किया गया और उन्होंने माननीय जबलपुर हाई कोर्ट को यह अवगत कराया कि 11 अगस्त 2023 को जब माननीय सर्वोच्च न्यायालय का जजमेंट आता है, ncte के गजट को क्वैश किया गया, तो उसके बाद उस, उसके पहले की भर्ती कंप्लीट हो चुकी, चुकी थी मध्य प्रदेश की वर्ग 3 की शिक्षक भर्ती। इस तरीके की कई बातें रखी गई और उनको यही मांग थी कि 11 अगस्त 2023 का जजमेंट आने से पहले यह रिक्रूटमेंट कंप्लीट हो चुका था, अतः यहाँ पर बीएड के कैंडिडेट जो सिलेक्ट हैं वो पूरी तरीके से सेव किए जाएं। इस तरीके की बात की जा रही थी। वहां पर राज्य सरकार का भी पक्ष जानने का प्रयास किया गया। इस पर माननीय कोर्ट ने कहा कि राज्य सरकार ने अपना जवाब अभी तक दाखिल नहीं किया, तो इस पर बीएड की तरफ से जो एडवोकेट थे उन्होंने बताया कि राज्य सरकार अपना जवाब दाखिल कर चुकी है। जब राज्य सरकार के जवाब को देखा गया तो उनकी भी यही प्रायर की गई थी कि 11 अगस्त 2023 से जब जजमेंट आया सुप्रीम कोर्ट का, तो उसके पहले ये लोग पूरी तरीके से सेलेक्ट हो चुके थे, विद्यालय में as a teacher 1 to 5 के लिए सेलेक्ट हैं, सेवाएं दे रहे हैं, इसलिए इनको पूरी तरीके से यहां पर रखा जाए चयनित। इस तरीके की बात लगातार बीएड की तरफ से की जा रही थी। इसके बाद डीएलएड की तरफ से मीनाक्षी अरोड़ा मैम उपस्थित थी, उन्होंने अपना पक्ष रखना स्टार्ट किया। उन्होंने सबसे पहले माननीय सुप्रीम कोर्ट को अवगत कराया कि दरअसल जो 11 अगस्त 2023 का जजमेंट है वो उसके पहले भी इसी राजस्थान जोधपुर हाई कोर्ट के द्वारा इसी गजट को 25 नवंबर 2021 को रद्द कर दिया गया था। तो पूरे पैन इंडिया में जो जजमेंट है वो 25 नवंबर 2021 से लागू होगा और उसके जद में ये यहाँ की भर्ती है, ये ऑलरेडी आउटकम रखी गई है। इसके बाद जस्टिस शील नागू जी ने कहा कि देखिए पैन इंडिया का जो मैटर है वो सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया है 11 अगस्त 2023, ये वहां से डिसाइड होगा या 25 नवंबर 2021 से होगा, क्योंकि एक राज्य की हाई कोर्ट का जो जजमेंट है वो पूरे पैन इंडिया में कैसे उसको एटीजिट लागू किया जा सकता है। तो वहां पर फिर मीनाक्षी अरोड़ा मैम ने अवगत कराया कि देखिए जो 25 नवंबर 2021 का जजमेंट राजस्थान की जोधपुर हाई कोर्ट का आया था, उसी जजमेंट को अपहेल्ड कर दिया गया था माननीय सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, यानी कि सेम जजमेंट को एटीजिट लागू कराने का आदेश दिया गया था। इस तरीके की बातें मीनाक्षी अरोड़ा मैम की तरफ से रखी गई। उसके बाद मीनाक्षी अरोड़ा मैम ने 11 जनवरी 2024 जो आपकी स्क्रीन पर लगी हुई है, आप ये भी देख सकते हैं, ये माननीय सुप्रीम कोर्ट का कोर्ट ऑर्डर है जो कि 11 जनवरी 2024 को बीएड छात्र वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से लगाई गई थी, जिस याचिका को खारिज किया गया क्योंकि इसमें भी इस तरीके की तमाम प्रेयर की गई थी। आप यहां पर देख सकते हैं, इसका हिंदी में अनुवाद भी किया गया है। यहां पर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि याचिकाकर्ता के वकील ने रिट वापस लेने की अनुमति मांगी है। प्रतिवादियों की ओर से उपस्थित विद्वान वरिष्ठ वकील श्री नाडकर्णी और सुश्री मीनाक्षी अरोड़ा को सुना और उनकी आपत्तियों को नोट कर लिया। इस तथ्य को ध्यान में रखते हुए तत्काल रिट याचिका में कुछ जुड़े मामलों की लंबितता का खुलासा नहीं किया गया। हम रिट याचिका को वापस लेने की अनुमति देते हैं। हालांकि लागत रुपए की मात्रा निर्धारित की गई। आज से दो सप्ताह के भीतर advocate on record clerk association को दस हजार रुपए का भुगतान करना होगा। रिट याचिका वापस ली गई मानकर खारिज की जाती है। विलंब क्षमा किया। याचिकाकर्ताओं ने वकील ने रिट याचिका वापस लेने की अनुमति मांगी। रिट याचिका वापस ली गई मानकर खारिज की जाती है। ये वेलफेयर एसोसिएशन की तरफ से जो याचिका लगाई गई थी 11 जनवरी 2024 को, जिसकी माननीय सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई, याचिका को खारिज करके जुर्माना लगाया गया। ये बातें भी मीनाक्षी अरोड़ा मैम ने तत्काल जबलपुर हाई कोर्ट के जो जस्टिस थे सील नागू जी, जिनके बेंच पर यह मामला सुना जा रहा है एमपी में बीएड चयनितों को लेकर के, इस तरीके की कई बातें वहां पर रखी गई। अंततः माननीय कोर्ट ने स्पष्ट तौर पर कहा कि आज जो आर्गुमेंट्स हैं वो लगातार सभी पक्षों से आ रहे हैं और इसको देखते हुए चूंकि हमारे पास केस और ज्यादा लगे हुए हैं, दो चार केस हमको और सुनना है, इस पर माननीय जबलपुर हाई कोर्ट ने स्पष्ट तौर पर कहा कि देखिए कल हम आपको एक घंटा और आर्गुमेंट्स के लिए देंगे, लेकिन कल इस मैटर को हमें डिसाइड करना है। ये आप देख सकते हैं, यहाँ पर devesh sharma जी की तरफ से भी ट्वीट करके बताया गया कि जबलपुर हाई कोर्ट मध्य प्रदेश में कल फिर सुनवाई होगी साढ़े तीन बजे। आज 40 मिनट के करीब आर्गुमेंट हुए हैं, कल मैटर डिसाइड हो जाएगा। तो निश्चित तौर पर कल देखने वाली बात यह होगी कि जो 25 नवंबर 2021 की डेट को लगातार हाईलाइट किया जा रहा है मीनाक्षी अरोड़ा मैम की तरफ से, क्या जस्टिस शील नागू जी कहीं ना कहीं उस चीज को थिंक कर पाएंगे? जजमेंट 25 नवंबर 2021 से ही लागू मानते हुए, और चूंकि भर्ती ऑलरेडी आउटकम रखी गई है जबलपुर हाई कोर्ट में, और साथ ही साथ मध्य प्रदेश की बीएड के जो कैंडिडेट चयनित हैं वो एक आईए ऑलरेडी 11 अगस्त 2023 में भी उन्होंने दाखिल करके अपना पक्ष रख, रखा जा चुका है।
ये सारी बातें वहां पर इस तरीके के आर्गुमेंट्स बताई गई हैं। पूरी तरीके से प्रयास किया जा रहा है। राज्य सरकार का अगर बात की जाए तो निश्चित तौर पर राज्य सरकार बीएड कैंडिडेटों के साथ खड़ी है और राज्य सरकार ने भी यही प्रयास की है कि 11 अगस्त 2023 से जजमेंट को अपहोल्ड किया जाए, आईटीजी पूरे पैन इंडिया में लागू किया जाए, ना कि 25 नवंबर 2021 को आधार मान करके यहां पर बीएड चयनितों को बाहर किया जाए, यह उनकी प्रेयर है। हालांकि मीनाक्षी अरोड़ा मैम ने बार-बार जबलपुर हाई कोर्ट के जो जस्टिस शील नागू जी हैं उनको बार-बार ये अवगत कराने का प्रयास किया कि इस तरीके की प्रेयर ऑलरेडी कई केसों में हो चुकी है। उन्होंने सबसे पहले उदाहरण हाल ही का अर्नब घोष की याचिका का दिया, फिर ये बीएड छात्र एसोसिएशन का दिया जहां पर जुर्माना लगा करके याचिका को खारिज किया गया क्योंकि इस तरीके की प्रायर वहां पर भी की गई थी। इस तरीके की तमाम दलीलें आज माननीय जबलपुर हाई कोर्ट में रखी गई। फिलहाल जबलपुर हाई कोर्ट में जस्टिस शील नागू जी ने एक ही बात कही कि कल इसमें हम आर्गुमेंट्स में और समय देंगे और उसके बाद कल इस केस को पूरी तरीके से डिसाइड किया जाएगा। चूंकि बीएड की तरफ से जो एडवोकेट थे वो 2-3 दिन आगे की तारीख मांग रहे थे, लेकिन माननीय कोर्ट के द्वारा यही कहा गया कि काफी लंबे समय से मामला लंबित है, इसलिए अब इसको हम और खींच नहीं सकते, कल की ही तारीख लगाई जाएगी। क्योंकि डीएलएड की तरफ से जो एडवोकेट थी मीनाक्षी अरोड़ा, उन्होंने लगातार यही कहा कि इस पर जो डेट है वो बढ़ाई ना जाए, जल्द से जल्द इस मामले का जो निपटारा है वो एटिजिट किया जाए। इस पर कल पुनः सुनवाई कल दोपहर 3:30 बजे के बाद यहां पर होगी माननीय कोर्ट में, और कल ही इसका जो मैटर है मध्य प्रदेश की शिक्षक भर्ती का वो डिसाइड होगा। अब देखने वाली बात यह होगी कि जो बीएड के कैंडिडेट चयनित हैं क्या उन पर तलवार लटकेगी या उनको सेव करने का जो रास्ता है वो जस्टिस शील नागू जी के द्वारा सुझाया जाएगा। पूरे वीडियो पर आपकी क्या राय है जरूर कमेंट कीजिएगा। चैनल पर बने रहिएगा क्योंकि चैनल पर आपको सबसे पहले सटीक ऑथेंटिक अपडेट लगातार प्रोवाइड कराई जाती है। फिर मिलेंगे एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।